हेलो फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा, जय माता दी, जय श्री श्याम। तो कैसे हो दोस्तों आप सभी? आशा करती हूँ कि आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। देखिए दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आखिर दोस्तों अचानक से नवंबर महीने में आपको कौन सी खुशखबरी मिलने वाली है, नवंबर महीना आपके लिए कैसा रहने वाला है, क्या कह रहा है नवंबर महीना आपके लिए, सारी बातें सुनेंगे, सारी बातें समझेंगे। तो बहुत ही खास और महत्वपूर्ण वीडियो है। प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, साथ ही वीडियो को शेयर करना ना भूलें। तो चलिए शुरुआत करेंगे बिना किसी देरी के हर हर महादेव का नाम लेकर। जी हाँ दोस्तों, हम बात करेंगे कमेंट सेक्शन में सबसे पहले आप राधे राधे ज़रूर लिखें। हम बताएंगे कि नवंबर महीना आपके लिए कैसा रहेगा। देखिए सबसे पहले स्क्रीन पर देखिए, दो नंबर्स दिखाई दे रहे हैं, नंबर वन, नंबर टू। इन दोनों नंबर्स में से जो भी नंबर आपको अपनी तरफ अट्रैक्ट करे, जो नंबर आपको अच्छा लग रहा हो, जो नंबर आपको पसंद आ रहा हो, आप उसे चूज़ कर लें। फिर हम देखेंगे कि आखिर क्या लिखा है आपकी किस्मत में, क्या कह रहे हैं टैरो कार्ड्स, क्या फीलिंग्स है आपके लिए और आगे जाकर के कंडीशंस क्या बैठने वाली हैं, किस तरह से आपको रिलैक्स रहना है, किस तरह से खुशियां दरवाजे पर दस्तक दी। फर्स्ट नंबर की बात कर लेते हैं, जिन्होंने भी पहला नंबर चूज़ करा है उनके लिए देख लेते हैं क्या कह रहे हैं टैरो कार्ड्स और कैसी कंडीशंस बैठ रही है, किस तरह से नवंबर महीना आपके लिए रहेगा। जीवन में बदलाव आपके होने वाला है। काम के लिए डेडिकेशन से नए-नए अवसर मिलने वाले हैं, नई-नई उपलब्धियां मिलने वाली हैं। किसी एक बड़ी समस्या से आपका सामना हो सकता है, तो उसे सुलझाने के लिए जो मेहनत आपकी रहेगी उसमें आप ज़रूर कामयाब होंगे। ज़रूरी जो बातें हैं, जो पर्सनल हैं, कुछ इम्पॉर्टेंट बातें हैं, कुछ इम्पॉर्टेंट वर्क हैं, आप हमेशा उन्हें नज़रअंदाज कर जाते हैं, जो कि गलत है। नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए। जल्द ही जीवन की हर एक बात में आपको राहत मिलेगी। करियर में बदलाव करने के लिए खुद को थोड़ा और वक्त दें, ठीक है, और कोशिश करें बेहतर बनाने की। बेहतर अवसर आपको नज़र आएंगे। कार्यों में प्रगति आपकी अपेक्षा के अनुसार ना होने से निराशा भी रह सकती है। आत्मविश्वास बनाए रखें। किसी भी काम में बदलाव करने के लिए आपको कड़ी मेहनत भी करनी होगी। चिंता रह सकती है, लेकिन प्रयत्नों के जरिए परिस्थिति में बदलाव भी होगा। संयम से बड़ी सफलता मिलेगी। किसी व्यक्ति की वजह से आपके व्यक्तित्व में आ रहे बदलाव को अपनाने में वक्त भी लगेगा। देखिए कहीं ना कहीं इन बदलावों की वजह से आपको फ़ायदा होगा। नेगेटिविटी भी आपकी दूर हो रही है।
फिलहाल समय बता रहा है कि अच्छी बुरी हर स्थिति में समझदारी से आप काम लेंगे। अगर आप थोड़े एक्सप्रेसिव बनेंगे तो सफलता बहुत जल्द आपके कदमों को चूमेगी। जहां एक और परिवार में खुशियों की बौछार आने वाली है, वहीं दूसरी ओर पर्सनल लाइफ में खुशखबरी से ज़्यादा खुशखबरी ही खुशखबरी आपको मिलने वाली है। सफलता आपके कदमों को चूमने वाली है, ये तो हमने आपको बता ही दिया। लेकिन सरकारी कर्मचारियों के लिए भी बहुत अच्छा समय आने वाला है, क्योंकि जीवन में अब आपके खुशियों की बौछार आने वाली, अब पूरा परिवार एक होने वाला है। अब खुशियां ही खुशियां, थोड़ी सी मीठी नोक झोंक होने वाली, देरानी जेठानी सास बहू का ड्रामा आप अब इंटरेस्टिंग होने वाला है। कोई महत्वपूर्ण कार्य पूरा होगा, रोजगार में आपकी प्रतिभा निखरने वाली है। ये समय नवंबर का संघर्षों और चिंताओं से विमुक्त रहेगा, बिल्कुल मुक्त रहेगा। कोई संघर्ष नहीं करना, कोई चिंता नहीं करना, बिल्कुल खुशी भरा समय है। पुरानी बातों को भूल जाइए, अभी तक जो भी हुआ अपने पास्ट को भूलिए, नए सिरे से आप अपने जीवन की शुरुआत करें। सुख दुख का आना जाना तो लगा रहता है। देखिए, कभी दुख आ रहा है तो सुख जा रहा है, कभी सुख आ रहा है तो दुख जा रहा है, है ना। धैर्य रखें। महत्वपूर्ण रिश्तों में अहंकार होना ठीक नहीं है। काम के साथ पारिवारिक दायित्वों को समय पर पूरा करने पर ध्यान दें। पारिवारिक वातावरण सुखद रहेगा। मन अच्छे और प्रगतिशील विचारों से प्रभावित होगा। सकारात्मक सोच नई दिशा में रंग लाएगी और किसी रचनात्मक काम में आप मन लगाएंगे। राजकाज में राजनेताओं की पकड़ मजबूत होगी। महत्वपूर्ण निर्णय लेने में भ्रमित होने से आप बचें, ठीक है। परिवार का सपोर्ट मिलेगा, आपका पक्ष मजबूत होने वाला है। कड़ी मेहनत से कुछ नई सफलताएं भी मिलने वाली। कुछ चिंताएं खैर आपको परेशान कर रही, कुछ पुराना ऐसा हो चुका है जो कि आपको परेशान कर रहा है, लेकिन आप ज़्यादा लोड ना लें। करियर के लिए बहुत जल्दी अच्छा ऑप्शन मिलने वाला और बहुत जल्दी टेंशन फ्री आप होने वाले। पुरानी घटनाओं को भूलें और आगे बढ़ें। घर वालों की छोटी-छोटी बातों का बुरा ना माने, ठीक है। पारिवारिक दायित्वों की पूर्ति में व्यय संभव है। भौतिक सुख सुविधाओं को लेकर आप थोड़ा चिंतित रह सकते हैं, लेकिन चिंतित ना रहें, एक दिन सब कुछ ठीक हो जाएगा।
गलत तरीके से बोलना आपको हानिकारक हो सकता है आपके लिए। तो थोड़ा सा अपने बोलने के तरीकों को आप कंट्रोलिंग करें, संयम बरतें, अच्छे से व्यवहार रखें, कठिन समस्याओं का सामना करने के लिए पूरे जोश के साथ तैयार रहें। अगर आप दूसरों की आलोचना करना बंद कर देंगे तो संबंधों से आपको लाभ मिलेगा। सब कुछ सामान्य होते हुए भी मन में वैराग्य की भावना जागेगी, है ना। सब कुछ अच्छा है लेकिन फिर भी आप सोचते रहते हैं मेरे साथ ये हो गया, मेरे साथ वो हो गया। शुभ आकांक्षाओं से मन प्रभावित रहेगा। नई परिस्थितियां नई प्रतिभा लाएगी। किसी महत्वपूर्ण कार्य के लिए घर से दूर रहना पड़ सकता है। आध्यात्मिक भावनाओं का प्रभाव रहेगा और जीवन में काफ़ी हद तक आप आगे बढ़ेंगे। संघर्ष के साथ नई सफलता मिलती हुई भी दिखाई दे रही। कंडीशंस पहले से काफ़ी बेस्ट दिखाई दे रही, तो खुश रहें। नवंबर महीना ढेरों सारी खुशियां आपके लिए लेकर के आ रहा है, तो आप क्यों लेड लोड लेना, क्यों टेंशन लेना, रिलैक्स रहें, खुश रहें जीवन में। बहुत ध्यान से सुनिएगा और समझिएगा भी। ये वीडियो आज आपको बताएगी कि आने वाले समय में आप किस तरह की गलती कर रहे हैं और किस तरह की गलती करने से आपको बचना चाहिए, किस तरह से रहने वाला है आपका आने वाला समय। तो चलिए समझ लेते हैं। आज की वीडियो को प्लीज़ लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आपके लिए बहुत ही उत्तम रूप से फलदायक रहने वाला समय है। कोई बड़ा लक्ष्य आप पूरा करने वाले हैं जिससे आपको खुशी होगी। लोगों के नज़रिए को समझो। इस बात का विशेष ध्यान रखें कि जितनी भी गलतियां अभी तक आपसे हुई उन गलतियों का खामियाजा अब आपको भुगतना पड़ सकता है। लोगों के नज़रिए को समझना होगा। सामाजिक विषयों के प्रति आपको कहीं ना कहीं ध्यान रखना है। विशेष करके आपसे एक चीज़ कहना चाहेंगे दोस्तों कि जो सामाजिक गतिविधियां हैं उनमें विषयों के प्रति जो आपकी रुचि जागृत होने वाली है वो आप खुद देखकर हैरान रह जाएंगे। अपनी वाणी की सौम्यता मान सम्मान आपको दिलाएगी। ससुराल पक्ष का कोई व्यक्ति आपसे मिल मुलाकात करने आ सकता है। कुछ महत्वपूर्ण चर्चाओं में आप सम्मिलित होंगे। प्रेम संयोग की भावना आपके अंदर बनी रहेगी। आपके लिए सुख समृद्धि में वृद्धि होने वाली है। परिवार के सदस्यों का साथ व समर्थन बना रहेगा। परिजनों का भरोसा जीतने में आप कामयाब रहेंगे। आपके घर किसी अतिथि का आगमन होने से आपकी खुशी का ठिकाना नहीं रहेगा। आपकी उम्मीदों पर संतान जो है वो खरी उतरेगी। लेन देन से संबंधित मामलों में आपको सावधान रहना होगा। पढ़ाई लिखाई से ध्यान हटाना होगा और किसी से किए हुए वादे आपको पूरे करने होंगे, नहीं तो समस्या आपको आ सकती है। चारों ओर का वातावरण खुशनुमा रहेगा। रचनात्मक कार्य से आपको जुड़ने का मौका मिलेगा। सभी का आप भरोसा जीतेंगे और कोई महत्वपूर्ण लक्ष्य भी आपका पूरा होगा। आपकी अनोखी कोशिश आज रंग लाएगी। किसी नए कार्य में आप पूरा उत्साह दिखाएंगे। संपत्ति का सौदा अगर आप करने जा रहे हैं तो उसके चल अचल पहलुओं को स्वाधीनता से जांच लें, नहीं तो समस्याएं हो सकती हैं। बाकी के कामों पर आप ध्यान दें। पढ़ाई लिखाई में समस्याएं आ सकती हैं और बुद्धि व विवेक से निर्णय लेने की कोशिश करें। बिजनेस के किसी समझौते में आप लापरवाही ना करें। अपनी आंख कान खुले रखकर कार्य करें, नहीं तो बाद में आपको कोई बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है। दान धर्म के कार्यों के प्रति आपकी रुचि रहेगी। पारिवारिक रिश्तों में यदि किसी बात को लेकर अनबन चल रही थी तो आप उसे भी दूर करने की कोशिश करेंगे। इस बीच फ़ोन के ज़रिए कोई विशेष सूचना मिलने वाली है। रिश्तों में दरार पड़ने वाली, इसलिए वाणी पर नियंत्रण रखना बहुत ज़रूरी है। वाणी पर नियंत्रण रख के आप अपने जीवन में होने वाली सारी जो भी कठिन बातें हैं कहीं ना कहीं उनको सॉल्ट आउट कर सकते हैं, तो विशेष करके ध्यान रखें। लापरवाही बिल्कुल भी ना बरतें किसी भी समझौते में और दान धर्म के कार्यों के प्रति अपनी रुचि बढ़ाएं। पारिवारिक रिश्तों में यदि किसी बात को लेकर अनबन चल रही थी तो आप उसे दूर करने की कोशिश करें। विदेश में रह रहे किसी परिजन से आपको फ़ोन के ज़रिए कोई निराशाजनक सूचना सुनने को मिलेगी। आप अपने माता-पिता की ज़रूरतों पर पूरा ध्यान दें। आपके लिए दिन जो है काफ़ी महत्वपूर्ण लेने वाला है। आप लोगों का भरोसा जीतने में कामयाब रहेंगे और आर्थिक समस्याओं को लेकर यदि आप परेशान थे तो वह भी दूर होगी और आप उन्नति के राह पर आगे बढ़ेंगे। आपको बिजनेस में छुटपुट लाभ के अवसरों को पहचान कर भी अमल करना होगा, नहीं तो समस्याएं और बढ़ सकती हैं। मित्रों का आपको पूरा सहयोग मिलेगा। विभिन्न कार्यों में आपको सफलता मिलेगी। मामा पक्ष से आपको धन लाभ मिलता हुआ दिखाई देगा। संतान से किसी किए हुए वादे को आप पूरा कर पाएंगे, नहीं तो आपसे वो नाराज भी हो सकते हैं। इस बीच देखिए मिला जुला रहने वाला है कोई समय आपके लिए और सभी कार्यों में श्रेष्ठ प्रदर्शन करेंगे। भाग्य के दृष्टिकोण से दिन आपके लिए अच्छा रहेगा। लंबी दूरी की यात्रा पर जा सकते हैं। किसी परिजन की बातों में आकर आप कोई बड़ा काम करने वाले हैं और बहुत जल्दी आप जीवन में आगे बढ़ने वाले हैं। इनकी कुल मिलाकर के बहुत अच्छा समय आपकी लाइफ में अब शुरू होने वाला है। आने वाले समय में आप काफ़ी अच्छा करने वाले हैं। बहुत अच्छी चीज़ आपके साथ हो रही है, काफ़ी अच्छा कार्य आप कर रहे हैं। तो जीवन में इन चीज़ों का ध्यान रखें, विशेष करके जो बातें आपके लिए सही है बस उन बातों पर आप फोकस करें। और इतना भी आपको ध्यान रखना होगा दोस्तों कि कहीं ना कहीं मन की इच्छा की पूर्ति होगी आपकी, जिससे खुशी का ठिकाना नहीं होगा। अपने पर्सनल कार्यों पर आप ध्यान देंगे। सभी को साथ में रखने की कोशिश आपकी कामयाब रहेगी। जोखिम को उठाने से बचना होगा। परिजनों की सलाह से आप आगे बढ़ेंगे। सामंजस्य आनंद। सेकंड नंबर की बात करें, जिन्होंने सेकंड नंबर चूज़ करा उनके लिए देख लेते हैं क्या कह रहे हैं टैरो कार्ड्स।
सबसे पहले तो अगर हम बात करें नवंबर महीने की, तो कंडीशंस पहले से काफ़ी अच्छी दिखाई दे रही है। परिश्रम करने के बाद बहुत अच्छे परिणाम मिलते हुए दिखाई दे रहे हैं। खुद पर विश्वास नहीं है आपको, तो आप खुद पर विश्वास रखें और कार्यक्षेत्र में अपनी प्रतिभा का प्रदर्शन करके अपनी योग्यता को साबित करें। लंबे समय से अटका हुआ कोई कार्य जो है वो पूरा होगा। जीवन में तालमेल बनाए रखें, गुप्त शत्रुओं से सावधान रहें। इस सप्ताह नए व्यापारिक संबंधों में मजबूती आएगी, बड़ों का सहयोग भी मिलेगा। कार्यक्षेत्र का वातावरण सुखद रहेगा। आर्थिक और घरेलू चिंताएं दबाएगी आपको। आप संबंधों का पूरा लाभ उठाएंगे। कार्यक्षेत्र में आप अपनी बातों से पूरा फायदा भी उठा लेंगे। परिवार में प्रेम का संचार करने का प्रयास करें। वर्तमान ग्रहों की अनुकूलता आपके लिए लाभकारी है। कोई महत्वपूर्ण रुका हुआ काम है तो वो सुलझ जाएगा। परिवार की बातों का बुरा ना माने, ठीक है। ईश्वरीय आस्था के साथ सुख शांति का अनुभव होगा। आपका जुझारू स्वभाव आपको हर समस्या से निपटने में सक्षम बनाएगा। कहीं ना कहीं मर्यादा का ध्यान रखें, बाकी जीवन में बहुत जल्दी आप आगे बढ़ने वाले हैं। कंडीशंस पहले से काफ़ी बेस्ट होती हुई दिखाई दे रही हैं, तो ज़्यादा लोड ना लें, ज़्यादा घबराएं ना, खुश रहें, ठीक है। और हमेशा ये ध्यान रखें कि करियर में जो बदलाव होने वाला है तो उसके लिए आप खुद को थोड़ा वक्त दें, बेहतर अवसर आपको नज़र आएंगे। कार्यों में प्रगति आपकी अपेक्षा के अनुसार ना होने से थोड़ी निराशा रहेगी। आत्मविश्वास आप बनाए रखें, जीवन में हमेशा आगे बढ़े, कंसंट्रेशन बनाए रखें, जो होगा अच्छे के लिए होगा। परिवार की हमेशा पकड़ मजबूत रहेगी आपके प्रति। संयम रखिए बस, धैर्य और संयम, क्योंकि धैर्य और संयम से ही बड़ी सफलता मिलती हुई दिखाई दे रही है। किसी व्यक्ति की वजह से आपके व्यक्तित्व में, किसी व्यक्ति की वजह से ना आपके व्यक्तित्व में आ रहे बदलाव को अपनाने में आपको वक्त लगेगा। इन बदलाव की वजह से फ़ायदा भी होगा, नेगेटिविटी दूर होगी। जैसा काम करना चाहते हैं उसे हासिल करने के लिए फ़िलहाल वक्त लगता हुआ दिखाई दे रहा। सही लोगों का चुनाव करते रहने की कोशिश करें। जितना आप सही लोगों का चुनाव करेंगे उतना आपके लिए अच्छा है। जीवन में आगे बढ़ने का प्रयास करें। कंडीशंस आपकी पहले से काफ़ी बेस्ट होती हुई दिखाई दे रही। तनाव की वजह से आप अपने लक्ष्य की ओर धीरे धीरे बढ़ेंगे। गलत नज़रिए की वजह से आप खुद को हारा हुआ महसूस कर रहे हैं। नकारात्मक सोच को दूर करें, लोगों से विवाद ना करें और शांति से काम करें। आपकी समस्याओं का हल आपको बहुत जल्द मिलेगा। आप वर्तमान पर ध्यान देंगे तो बेहतर रहेगा। भविष्य की चिंता बिल्कुल ना करें। जिस प्रकार से वर्तमान में बदलाव होगा वैसे ही आप भविष्य को अपनी मर्जी के अनुसार बदल पाएंगे। जिन बातों से जीवन में सुख शांति मिल रही है केवल उन्हीं पर ध्यान दें। तो कंडीशंस काफ़ी अच्छी दिखाई दे रही, थोड़ा रिलैक्स रहें, खुश रहें और जीवन में आगे बढ़ें।